आप सब कैसे हैं और एक बार से फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल दिपक विलोग में और आज हमें एक छोटे से काम से जा रहे हैं मेरेट सीटी जो कि वाया सहरनपूर होगा बाई ट्रेन तो आज आपको हम दिखाएंगे कि लोकडाउन में ट्रेन में कैसा प्रमि आज बनाते हैं तो मैं आप देख सकते हैं आपको रास्ते में मुझे ताइम पर फोंचना भी है तो लेट्स को मैं आपको अपने गाउं से राएपुरता का रास्ता भी दिखाना चाहता हूं जो कि वेरी डिफिकल्ट है बस थोड़ा सा रास्ता लूँगा मोबाईल भी गिर सकता है हाथ से क्योंकि बाईक भी उसको ड्राइव करनी है सो इल ट्राइ माई बेस्ट लेट्स सी बहुत सारे पत्थर हैं रोड पे और आई थींग आप मेरी वोईस को पहचान सकते हैं कि गड़ो में कैसे वोईस मेरी एकदम से करेक्ट नहीं आ रही है जोड़ा अप्स डाउन हो रहे हैं और यू कैन से जर इस नो रोड अनली गड़े गड़े तो देखते हैं मैंने इस्टेबिलिटी ओन क्याव है मोबाईल में तो आपको इतना ज्यादा जंपिंग नहीं मिलेगा बट यू कैना इदेंटिफाई बाइदा टिक उन दर रोड इस चुबह का टाइम है इतने ज्यादा पब्लिक अभी बहार नहीं निखली बट चलो रीका पोड़र दिखा दें आपको हमारे यहां कैसे लगता है आप सामने देख सकते हैं रीका पोड़र देने वाला वहान आ चुका है और लेट सी कि यह देखेगा इस फिरी वाला पोड़र हमें मिल रहा है मुफ्क में बिल्कुल कोई टाइसा नहीं अगर आपको भी चाहिए आपको भी चाहिए और यह हमारा बिजली घर है यहां पे मेरे पीछे यहां से हमारे यहां पे लाइट वगरा जाती है और जो भी आपने रास् पर तो सहरनपूर आप मेरे पीछे देख सकते हैं एकदम से रोड जबरदस्त है और यह देखिए एकदम से रोड खाली है ज्यादा ट्राफिक नहीं है और सहरनपूर तक मुझे ऐसा ही मिलेगा सहरनपूर तक एसा रोड मिलने के कारण में राउंड टीटू 50 किलोमेटर प पहुंच जांगा इजली एंड सहरनपूर हमारे घर से अलमोस्ट 45 किलोमेटर से जो कि अच्छी राइड होने वाली है चलिए मिलते हैं मैं अभी सहरनपूर से अलमोस्ट 6 किलोमेटर अवे हूँ उससे पहले यहां पर साइं मंदिर पढ़ता है में रोड पे जो कि आप दे अलमोस्ट लगारा की जाइज फाइनली मैं सहरनपूर रेल्वे स्टेटन पे पहुंच चुका हूँ आप एस सामने देख सकते हैं यहां पर सनी मंदीर है यह पार्किंग है सहरनपूर से देंग और यहां पर आएं बाइक कार जो भी है आप यहां पर कर सकते हैं पर डे का बाइक का 20 रूपीज लेते हैं 10 रूपीज हेलमेट का चार्ज तो टोटल 30 रूपीज पर डे और अभी राउंड हुआ है 740, 45 तो मुझे ने वन आवर लगा है तो जिसमें की मेरी बाइक की स्पीड रही अभी हमें मेरे पीछ आप देख रहे हूंगे रास्ता इसके थुरू मुझे अंदर जाना है एक रास्ता हो रहा है तो वहां से टिकेट दिखा के तब यहां पे एंट्री में लेगी तो तब तक के लिए मैं दनी देव मंधिर में आज जोड के आता हूं आश्क्रिवाद लेक लेखा है और वमोंगे एंदरी में खल को सहर जोड़ा है अग्राश ओारा है अजाना है इजाना है वहां आपकषा भावाद रहाओा है नाभी है इजार लेखा है यहां भी कि अधरा है लेगा है छल के लेगता है आपके जाय सकते हैं मुझे इस तिताल दो और आई होप आपने भी दर्शन किया होंगे तो अब हम चलते हैं रेलेशेशन के तो भी यहां से तो मना कर रहे हैं क्योंकि हमेश राष्टे से जाना पड़ेगा यहां पर जो है टिकेट चेक करेंगे वो तभी अलाउड करेंगे एंदन इफ यहां लगेज तो स्कैनिंग होगा मसीन से तो चल यह दिखाते हैं आपको वे सामने टिकेट चेक हो रहे हैं तभी एंट्री होगी रेल्वेस के अधरवाई के नहीं हो पाएगी तो मुझे मैं टिकत टिखाना पड़ेगा उसके बाद ही फिर मैं अंदर एंट्री अंदर एंट्री होगी है तो भी मैं रेल्वेस के इन पर जा रहा हूं हूँ हमारी हो मुझे खिर्म आप के बूस्य है रखाओना नाले मरेसित नमबर 10-28 में आप आपको पे घर्म एडिरो प्यु इस वैस जो पर आपकर-देदी एक्प्रेस स्वाया मुझपरणगर घ्टाली मेरत सिटी गोडिनगर is standing on, platform number 4 So guys, finally my tent is on, so now I have to go to Belgium Pult, the hot water is ready यहां पर यहां पर आपको यह रिक्षा मिल जाएगी ओटो मिल जाएंगे जो कि शेड ओटो भी है प्राइवेट ओटो है और सिंस दिस इज मेरट कैंट थामनी है यहां पर यहां पर वीडियो इस नोट अलाओ तो मैं अभी वीडियो को बंद करूँगा और आगे इस सहर में यह है कि अगर आप ओटो वगएरा में रिक्षा में मोबाइल से हाथ में लेकर वीडियो कपके कर गए तो चांचिज है मोबाइल छून के हाथ में कोई धाब सकता है यह मुगे लास्ट ताइम एक ओटो वाले में बोला था तो मैं भी कुछ वीडियो नहीं मनाऊंगा रास्ते में अभी डिरेक्ट जहां को मुझे जाना है वही पे उतर के तब आपको बताता हूं कि मैं कहां के जा रहा हूं तो भी मुझे सेड होतों देखना पड़ेगा द्रवाज यह फूल हो जाएगा एंदेन तो प्रवाज अभी मेरेट केंट रेलेव स्टेशन से बाइशेड ओटो आ चुका हूं और मुझे लगा है ओल्मोस्ट थर्टी मिनट्स तिकी मेरेट केंट से बेगम पूल आया और बेगम पूल से मैंने अनुदर सेड ओटो लिया जो कि मैं अपने डेस्टिनिशन पे पह अभी मैं पैदल जा रहा हूं तो मेरी कुछ का मठका हुआ है कुछा डोकुमेंट इस स्पेंडिγी है जिनको मुझे लेके युनिवस्टी से वापिस होना है तो अभी मैं यूनिवेस्टी की तरफ जा रहा हूं पैदल रास्त है दो तिन मिंट्स का जहां से मुझे सेड ओटो निटा रहा है और आइटिंग तो आज यहां पर थोड़ा बहुता लोगडाउन है जिससे कितना क्राउड नहीं है और खाने पेने का जो शोप की यूनिवे सामने जगह देख सकते हैं जहांके दो कार खड़ी है यह बेसिकली छोले कुल्चे नान चोले भुतूरे और वगर वगरा चाय वगरा सब मिलता है यहां पर यह आज बंद है क्योंकि चेस्ट यूनिवेस्टी के बिल्गों सामने है रोड़ प्रोश करके तो यह रही हमारी यूनिवर्सटी मेरट इसका पूरा नाम है चोध्री च्रणा सिंग्षि मेरट और इसको बोलते हैं सी ये सिज्यक देगा सिलन यम्हें है इसमें इन्दर जाना एसे चलते हैं मैं अभी यूनिवर्स्टी केंपस में आ चुका हूँ और ये नेता जी सुभाई चंद्र बोस प्रोक्साग रहे है पता नहीं क्या मतलब है प्रोक्साग रहे का और कि यह में रोड है यूणिवर्स्टी में इंदर जाने के लिए जो आप सामने देख रहे हैं और जहां पर मुझे जाना है वह भी इसी साइड में है चलिए जाते हैं और आपको दिखाते हैं कि मुझे कहां पर जाना है आज अभी बस थोड़ी गर्मी स्टार्ट हुई है अदर्वाइज कंपेर टू लास्ट टाइम यह बहुत अच्छा है अब की बार इतनी गर्मी नहीं है बादल साइब है अभी थोड़ी दूपनी यहां पर इसलिए मैं ब्लोग नहीं बना पाया किकी मेरा हालत ठराव होती थी आलवेज पसीने पसीने आ रहे थे तो इसलिए बना नहीं पाया क्योंकि डिस्ट्रबैंस हो रहा था बहुत ज़्यादा गर्मी के कारण लेट्स आइज कुड़ नोट में ब्लोग बर इस ब्लोग बनाना कि आज मैं नेरट जा रहा हूं युनिवेस्टी में किसी काम से और फाइनली मैं यहां पे पूंच चुका हूं सुबह 6 बज़ के 40 मिट पे निकला था और अल्मोस्ट दस बज़ के 40 मिट हुए हैं भी तो लगवग चार घंटे लग चुके हैं मुझे और ग सब्सक्राइज मैं फाइनली पहुच चुका हूं जहां पे मुझे काम है इसको बोलते है परिक्षा एवम गोपनिय विभाग तो बेसिकली यहां पे अभी दिखाता हूं क्या-क्या होता है तो यह है कॉन्फिदेंशियल डिपार्मेंट एग्जामिनेशन डिपार्मेंट तो यहां से आप सब मतलब आपकी मार्क्षिट जो भी है B.A.M.A, L.L.B, B.com, M.com जो भी है सब वो यहीं से मिलेगी यह पूरा डिपार्मेंट है उसका तो लट्सी अभी मिलता हूं आपको अपना काम करने के बाद दोस्तों इस कामप्ले मैं यहां पे आया था वो मेरा का हो चुका है मैंने डोकुमेंट्स क्लेक्ट कर लिए है तो अभी मेरे पास बहुत समय है मेरी ट्रेन के लिए ट्रेन टू थर्टी है मेरे ट्केंट से ही तो अभी मुझे वेट करना पड़ेगा और मैं जगह देख रहा हूं कहीं पे जहां पे बैठ के आप से दो बाते करें कि यह जो मेरे सुच्छा आप ड्रेर में तर्फर रही है करो यहां पर क्या क्या होता है कर weakened आपके लिए तर कि इस कर यह दर फी यह पूरा इक डिपार्मेंट है चलो में इन fender है है तो आपसे बात करते है है हेलो गाइज, तो अभी मेरा युनुवेस्ट का काम हमी सो चुका है, और में एक चोटी से पार्क में युनुवेस्टी के पास बैट के वेट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे ट्रेन आने में अल्मोस्ट ट्रापनार है, तो मुझे ऐसे लाइन स्पेंट करना पड़ेगा, और यह मेरे ट्रापनार है, तो चाहिवाए कि कुछ भी दुपान ओपन नहीं है, अभी मुझे देखना पड़ेगा, कांते जाना में क्या खाना है, भूप भी बहुत अच्छी दल रही है, तो बस लीट हाज का लोग और इसको लोग में मुझे युनुवेस्टी कवर करना था, कि मारे कासी युनुवेस्टी कैसे जाते हैं, कितना थाइम लगता है, तो ओल्मोस्ट जैसे मैंने बताया है, फोर आवर्स में में अपने कासी युनुवेस्टी पूंचे को कि बाइक, ट्रेन, बाइक, बाइक, शेयर ओटो, बगर बगर और पैदल दी, तो दोस्तों मैं रेल्वेस्टेटन, अब युवाए 1.30 एंड अराउं 2.30 ट्रेन आएगी, तो इस्टिल आम हाविंग वन आवर्स तो वेट, तो गाईज मैं मैं रेल्वेस्टेटन पे ही बेट करता हूं, तो आज का ट्रीप अच्छा रहा, मिलते हैं फिर आपको तुदेने, गल्वेस्टन, जैज के टो एंड गवड मैं मैं उल्हा रह best रह रह वै एंड मैं टासťों करता हैं, युवार्स बइसर दो सो आखके, पालने जाप सत्वार अईजीं, अड़ा उLab सितर सम्स्राइब मैं वर्च्ड़ मैं युवार्स बड्स्तों करते हैं आवर्स ृश्या झाल झाल तो दोस्तों स्याम होने को आई है और अभी तक मैं अपने घर भी नहीं पोचा तो यह सामने आप रास्ता देख सकते हैं यह मेरे घर को ही जाता है तो मैं अभी रास्ते में हूं घर को जा रहा हूं आई होप आपको ही मेरा ट्रेवलिंग ब्लोग पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स फैमली को इसको शेर कीजिए आपने फुलूदा का वीडियो जुरू देखा होगा जो कि मैंने आते वे साहर कि मॉनिंग में जो मैंने ब्लोग स्टाट किया था ट्रेवलिंग ब्लोग यहीं से स्टाट किया था खतम भी यहें पर कर रहा हूँ आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक माई वीडियो शेर विद यूर फ्रेंड्स ज्यादे से ज्यादा चैनल को प्यार की दीजिएगा सदेट मैं आगे भी वीडियो बना सकूं इसी तरह से और आपको हम जल्दी ही मिलेंगे एक नाई व्लोग के साथ